Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से CTET से संबंधित है। आज इस वीडियो में हम लोग एनसीईआरटी बुक ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन, जो एनसीईआरटी बुक में आसपास नाम से जाना जाता है, क्लास 5 का लेसन नंबर 2 कहानी सपेरे की का क्वेश्चन बैंक देखेंगे। जो प्रश्न आपके सामने दिख रहे हैं इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए ताकि आपको पता चल सके कि कितनी अच्छी आपकी तैयारी है। यानी मेरे जवाब देने से पहले आप जवाब जरूर लिखें कमेंट सेक्शन में। अगर आपका आंसर मेरे आंसर से मैच होता है तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है, यानी जो CTET PAPER 1 की परीक्षा आप देने जा रहे हैं उसमें अच्छा आप करेंगे। लेकिन अगर आपको जवाब गलत होता है, इसका मतलब आपने एनसीईआरटी बुक का आसपास नाम से जो जाना जाता है उसे आपने नहीं पढ़ा है, तो प्लीज उसे पढ़ लीजिएगा। अगर आपके पास बुक मौजूद नहीं है तो आप नोट्स Hindi Club का ले सकते हैं। इसके लिए आपको ऐप इंस्टॉल करना होगा, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से आप बाई कर सकते हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन है आपको, जो सांपों को अपनी बीन के धुन पर नचा सकते हैं कहलाते हैं। तो यहाँ पे एक शब्द का इस्तेमाल होता है और इसमें वो शब्द जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन है आपके कालबेलिया, दूसरा ऑप्शन है कानबेलिया, तीसरा ऑप्शन है नाग गुफन और चौथा ऑप्शन है केवल गुफन। तो ये कमेंट सेक्शन में आप लिखिए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अगर आपका correct answer option number comment section में 1 है तो बिल्कुल ही वो सही है, वो है आपका कालबेलिया। कालबेलिया जो होता है तो ये क्या करते हैं, सांपों को अपनी धुन पर नचा सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, इसे याद भी रखिएगा। इस पाठ में सांपों के बारे में ज्यादा बताया गया है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। डैश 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 डिजाइन रंगोली, कढ़ाई और दीवारों को सजाने के लिए सौराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण भारत में प्रयोग किए जाते हैं। किसका प्रयोग इसमें से होता है, यानी किस तरह का डिजाइन रंगोली का, कढ़ाई का और दीवारों को सजाने के लिए। पहला है नाग गुफन, दूसरा है गुफन, तीसरा है कालबेलिया, चौथा है कान बेलिया। तो ये उत्तर आपको बताना है कमेंट सेक्शन में, जल्दी से उत्तर दीजिए। इसका उत्तर होगा आपका ऑप्शन नंबर 1 नाग गुफन। नाग गुफन डिजाइन रंगोली, कढ़ाई और दीवारों को सजाने के लिए सौराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण भारत में प्रयोग किए जाते हैं। ये प्रश्न दो तरीके से पूरा पूछा जा सकता है। एक तो जैसे हमने लिखा है कि ये, ये पूरा हटा दिया जाएगा, ठीक है, चाहे ये भी ये, ये सारी चीज हटा दिए जाएंगे और क्वेश्चन में पूछ दिया जाएगा कि सौराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण भारत में डैश डैश प्रयोग किए जाते हैं या क्या प्रयोग किए जाते हैं, चाहे निम्न में से क्या प्रयोग किए जाते हैं। तो वहां पे आपको ऑप्शन बताना होगा कि डिजाइन, रंगोली, दीवारों को सजाने के लिए कढ़ाई, तो ये सारी चीज इस्तेमाल होते हैं। तो इस तरीके से पूछा जा सकता है या अगले तरीके से पूछा जा सकता है, ये पूरा दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इसका इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है। सौराष्ट्र में, गुजरात में, दक्षिण भारत में प्रयोग किए जाते हैं। तो ये जो स्थान दिए गए हैं ये भी जरूर याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर 3।
सपेरे अपने कंधे पर कवाड़ जैसे पिटारी लटका के रखते हैं और ये अपने सांप को डैश डैश की टोकरी में रखते हैं। किस तरह की टोकरी होती है, यानी किसका बना हुआ होता है? ऑप्शन है आपके सामने शीशम, दूसरा है बांस, तीसरा है आम, चौथा है इमली। कमेंट सेक्शन में लिखिए कौन सा करेक्ट आंसर है आपका। जिन्होंने भी करेक्ट आंसर दिया है कि ये जो टोकरी है वो बांस की है, वो बिल्कुल सही है, यानी ऑप्शन नंबर टू आपका करेक्ट आंसर है। सपेरे अपने कंधे पर कंवार जैसे पिटारी, ये भी पूछा जा सकता है कि सपेरे जो होते हैं कंधे पे जो रखते हैं उसको क्या कहा जाता है, कोई उसे जैसे पिटारी लटका के रखते हैं, पिटारी लटका के वहां पे रखते हैं। और ये अपनी सांप को किस तरह की टोकरी में रखते हैं, कोई ये किसका बना होता है, कोई ये बना होता है बांस का, इसे भी याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, तेजी से करेंगे। चलिए पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं फिर ऑप्शन देखेंगे चारों। सांपों का नाच देख लेने के बाद भी लोग वहां रुके रहते हैं। देखिए ये सांपों का नाच होता है वहां पे, तो सांपों का नाच होने के बाद लोग वहां रुके हुए रहते हैं। उन्हें पता होता है कि डैश डैश के टीन के डिब्बे में लोगों के कई रोगों की दवा होगी, यानी कि कोई ऐसा डब्बा होता है जिसमें कई रोगों की दवा होती है। ये सभी जड़ी बूटियां हम जंगल से इकट्ठा करते हैं। ये जो जड़ी बूटियां होती है वो कहां से इकट्ठा करते हैं, तो ये जंगल से इकट्ठा करते हैं। दवाइयों के बदले लोग इन्हें कभी अनाज दे देते तो कभी पैसे, बस इसी तरह इनकी गुजर बसर हो जाती। तो ये बहुत तरीके से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। पहला प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो सपेरों का नाच होता है, नाच देखने के बाद जो लोग होते हैं वो घर चले जाते हैं, तो यहाँ पे होगा नहीं, वहां रुके हुए रहते हैं। तो लोग क्यों रुके हुए रहते हैं ये भी पूछा जा सकता है। जो भी दवा के रोग है, जो जड़ी बूटी उनके पास जंगल से लेके इकट्ठा करके लेके आते हैं, उसके लिए वो रुके हुए रहते हैं। और दवाई के बदले क्या दिया जाता है ये भी प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो सांपों का नाच देख लेने के बाद लोग रुके हुए होते हैं तो उन्हें जड़ी बूटी मिलती है, जड़ी बूटी के बदले उन्हें क्या दिया जाता है, तो कभी-कभी उनको पैसे दिए जाते हैं और, और कभी-कभी अनाज दे दिए जाते हैं। और इसी से कैसे गुजर बसर इन लोगों का होता है, तो बस जो जड़ी बूटी जो ये सेल करते हैं यानी बेचते हैं, बेचने वाला शब्द इसमें इस्तेमाल नहीं किया गया है, मतलब आपको अर्थ समझाने के लिए मैं बता रहा हूं कि जो जड़ी बूटी होती है वो लोगों को देते हैं, देने के बदले उन्हें अनाज या पैसा मिलता है, तो बस इसी से वो अपना गुजर बसर हो जाती है इनकी। तो यहाँ जो किसके टीन के डब्बे की बात हो रही थी, किस चीज, किस चीज की नहीं, किसके टीन के डब्बे की बात। ऑप्शन है आपके पास कानबेलिया, कालबेलिया, तीसरा है नाग गुफन और चौथा ऑप्शन है गुफन। तो ये बताना आपका कौन सा आंसर सही है। तो जाहिर सी बात है कि वो जो थी प्रजाति यानी जाति के लोग थे वो थे कालबेलिया। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू। इन्हीं के टीन के डब्बे में वो दवा रखा जाता था और यही लोग दे देते थे।
आगे बढ़ते हैं, और ये दवा कहां से आता था? तो वो जंगल से आता था, ये भी याद रखिएगा। Question number five comment section में लिखिएगा निम्नलिखित में से कौन सा अलग है। इसका आंसर आपको लिखना है, निम्नलिखित में से कौन सा इसमें आपको अलग लग रहा है, तुम्बा, खंजरी, ढोल, बीन। ये कमेंट सेक्शन में लिखिएगा कि कौन सा इसमें आपको अलग लग रहा है, क्या सभी एक समान है या कोई अलग है। कमेंट सेक्शन में लिखिए जल्दी से। को देखा जाए अगर आपका उत्तर ऑप्शन नंबर तीन है यानी ढोल है, तो यहां प्रश्न एक और बनता है कि ढोल इनमें से अलग क्यों है। ढोल इसमें से अलग क्यों है? क्योंकि ये जो तुम्बा है, खजरी है और ये बीन है, ये आपकी सूखी लौकी, ये भी पूछा जा सकता है सूखी लौकी से क्या क्या बनाया जा सकता है, तो आपका तुम्बा, खंजरी और बीन बनाया जा सकता है, लेकिन ढोल इससे क्या होता है, अलग होता है, इसलिए इसमें प्रश्न लगाया गया कि कौन इसमें से अलग है, तो ढोल आपका अलग है। इसका पांच नंबर का ऑप्शन नंबर तीन आपका सही हुआ। तो कभी गलती मत कीजिएगा, CTET में एनसीईआरटी बुक से निश्चित ही प्रश्न रहते हैं और ये प्रश्न कर लेते हैं कि पंद्रह सोलह नंबर आपके कहीं नहीं जाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं कौन सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन है अगला सिक्स, कालबेलिया नाच में जस डस डस जैसी मुद्राएं होती हैं, रुपया होता है उसमें, सांप होता है, अजगर होता है, कुछ भी दिया जा सकता है उसमें। तो यहाँ एक और दो दोनों ऑप्शन दिया गया है, या चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो इसको थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन बनाया जाएगा, ये थोड़ा सा आसान सा ऑप्शन है जिसे आप देख के बता सकते हैं, लेकिन आपके लिए अगर आपने एनसीईआरटी बुक नहीं पढ़ा है तो ये भी आपके लिए मुश्किल हो सकता है, क्योंकि कालबेलिया के बारे में जानते नहीं हैं तो नहीं जानते हैं कि आप कैसे कोरिलेट करेंगे कि ये सांप से संबंधित है। साइंस का बहुत ज्यादा नॉलेज है आपके पास, फिर भी आप इसका उत्तर नहीं दे सकते हैं क्योंकि ये बुक से पूछा जाता है और बुक पढ़ना बहुत जरूरी है। तो अगर अभी तक आप इसमें फंस रहे होंगे, इसका उत्तर नहीं दे पा रहे होंगे, गलत सलत दे रहे होंगे, तो प्लीज एनसीईआरटी बुक जरूर पढ़ लीजिएगा। साइकोलॉजी वगैरह पढ़ते रहिएगा, वो कुछ नहीं होता है, वो प्रीवियस ईयर बना लीजिएगा, शॉर्ट ट्रिक्स देख लीजिएगा, उससे ज्यादा नहीं होगा। मैंने बताया भी आपको कि अगर साइकोलॉजी बहुत ज्यादा पढ़ते हैं, बीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस तक मैक्सिमम आप जा सकते हैं, मतलब मैक्सिमम बहुत ज्यादा तैयारी करते हैं तो। अगर मैं आपको क्वेश्चन पेपर किसी सन का दे दूं कि बहुत ज्यादा आपने तैयारी कर ली, इस सन का आप बना लीजिए, तो उसमें भी आपसे निश्चित ही गलती होगा। कोई बड़े मतलब अच्छे खासे लोगों को भी दे दिया जाएगा, वो भी गलती करते हैं, उस पर ज्यादा ध्यान नहीं दीजिए। जहां से क्वेश्चन आते हैं, जो बुक से पूछे जाते हैं, उस पर ध्यान दीजिए, वो नंबर आपके फिक्स हो जाते हैं। तो यहाँ पे अगर छह नंबर का आंसर आपसे पूछा जाए तो इसका आंसर होगा आपका कौन सा, तो कमेंट सेक्शन में आपने अगर लिखा होगा ऑप्शन नंबर टू, वो बिल्कुल सही है। कालबेलिया जो संबंधित है किससे है, को सांप से संबंधित, और नाच में जो होती है, जो इनकी मुद्राएं होती है वो सांप जैसी होती है।
आगे बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ये भी पूछा जा सकता है, जो नाच देखते हैं तो उन्हें नाच में क्या दिया जाता है, सांप जैसी मुद्राएं दिया जाता है, ये भी पूछा जा सकता है। क्या दिया जाता है तो वहां दे दिया जाएगा आ, मतलब नोट दिए जाते हैं, जो रुपये का नोट होता है वो सांप जैसी मुद्राएं दी जाती है, या सोना दिया जाता है। अगला ऑप्शन दे देगा चांदी दिया जाता है, तो ये भी पूछा जा सकता है। थोड़ा सा प्रश्न को घुमाएगा ही, बिना घुमाए वो पूछा नहीं जा सकता, लेकिन पढ़े हैं तो कितना भी घुमा ले आप उत्तर जरूर दीजिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन पे चलते हैं। सेवन है आपका, सांपों को मारने की बात तो दूर, यानी सांपों को मारने की बात तो दूर, ये तो कालबेलिया की पूंजी है जो अपनी आने वाली पीढ़ी को सौंपते हैं। सांपों को तो ये अपनी डैश डैश तोहफे के रूप में देते हैं। ऑप्शन है आपके सामने, अपनों की शादी में, बेटों की शादी में, तीसरा है बेटियों की शादी में, इनमें से कोई नहीं। ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है इसका उत्तर क्या होगा। अब जल्द से जल्द बताइए कि इसका उत्तर क्या होगा, कौन सा हो सकता है। अगर आपका कमेंट सेक्शन में उत्तर है कौन सा तीन बेटियों की शादी में, तो वो बिल्कुल सही है, ये अपनी बेटियों की शादी में देते हैं। देखा जाए तो CTET में ये प्रश्न इस तरीके से नहीं पूछा जाएगा। पूछा कैसे जाएगा ये हमने पूरा सीक्वेंस के लिए लिख दिया है ताकि आपको याद रहे। तो ये पूछा जा सकता है कि जो कालबेलिया लोग हैं वो सांपों को आ, मतलब कालबेलिया से संबंधित कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है चाहे गलत है, तो उसमें दे दिया जाएगा ये सांपों को मारते हैं, ये सांपों को नहीं मारते हैं। कालबेलिया के सांप, कालबेलिया के लोगों का सांप जो है वो पूंजी के रूप में है। इसका अतिरिक्त और भी ऑप्शन रहेंगे, ये अपनी अगली पीढ़ी को सौंपते हैं। इसमें और ऑप्शन रहेंगे कि ये अपनी बेटियों की शादी में तोहफे के रूप में देते हैं। तो उसमें से एक ऑप्शन आपको टिक करना होगा, वो होगा ऑप्शन कि ये सांपों को नहीं मारते हैं। तो इस तरीके से दो तीन ऑप्शन को रिलेटेड देंगे जिसे आपको गलत या सही के रूप में टिक करना होगा। नहीं, जिन्होंने भी बताया कि बेटियों की शादी में, वो बिल्कुल एनसीईआरटी बुक पढ़े आ, पढ़ा है आपने और बिल्कुल यही आंसर होगा बेटियों की शादी में। बेटियों की शादी में क्यों नहीं पूछा जा सकता है? इसलिए नहीं पूछा जा सकता है कि ये जो प्रश्न है पूछा जा सकता है, कुछ भी किया जा सकता है, लेकिन पूछना नहीं चाहिए। क्यों नहीं पूछा जा सकता कि ये जो प्रश्न है ना लैंगिक पूर्वाग्रह से ग्रसित हो जाता है। लैंगिक पूर्व यानी बेटी की शादी में दिया जाता है, बेटों की शादी में नहीं दिया जाता है। तो यहाँ पे लड़का लड़की में फर्क, डिफरेंस पैदा हो रहा है, जिसके कारण ये प्रश्न पूछना उतना आ, मतलब अच्छा नहीं लगेगा। अगर पूछना होगा तो यहाँ पूंजी के बारे में पूछा जा सकता है, यहाँ पे तोहफे के रूप में पूछा जा सकता है। जब बेटी का शादी होता है तो तोहफे के रूप में क्या दिया जाता है ये पूछा जा सकता है। बेटियों का जब शादी होता है तो क्या दिया जाता है ये क्वेश्चन में रहेगा, ऑप्शन में आपको उत्तर देना होगा सांपों को। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन कौन सा है? क्वेश्चन नंबर एट, अब सरकार ने कानून बना दिया है। पहला, न तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है, न ही उन्हें अपने पास रख सकता है। तीसरा ऑप्शन है वन और टू, और चौथा ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। कमेंट सेक्शन में लिखिए कौन सा आंसर हो सकता है। बिल्कुल सही आपने जवाब दिया होगा, क्योंकि ये जो प्रश्न है बहुत ही सिंपल सा बनाया गया है और इसका करेक्ट जवाब है आपका ऑप्शन नंबर तीन। अब सरकार ने कानून बना दिया है, न तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है, न ही उन्हें अपने पास रख सकता है। यानी जो कानून बनाया है सरकार ने वो ये है कि न तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है, न ही उन्हें पास में रख सकता है। अब देखिए यहाँ पे जो प्रश्न बनेंगे ये तो थोड़ा सिंपल सा हो गया कि आप देखने से भी लग रहा है कि जंगली जानवरों को पकड़ सकता है, नहीं उनको अपने पास रख सकता है, लेकिन इसको इतने डिफिकल्ट तरीके से आपको प्रस्तुत किया जाएगा। हो सकता है कि सरकार ने कानून बना दिया, अब ये दोनों ऑप्शन को क्या किया जाएगा, एक ही ऑप्शन में डाल दिया जाएगा। ना तो कोई जंगली जानवरों को पकड़ सकता है, ना ही उनको अपने पास रख रख सकता है। दूसरा ऑप्शन दिया जाएगा कि जंगली जानवरों को आ, मतलब अपने पास रख सकता है लेकिन उन्हें पकड़ नहीं सकता है। तीसरा ऑप्शन दे दिया जंगली जानवरों को ना मारना है, आ, ना ही आ, ना ही मारना नहीं है, पकड़ के रख सकते हैं। इसके अतिरिक्त तो और भी इस तरह के ऑप्शन दिए जाएंगे जो आपको कंफ्यूज करेंगे। तो कंफ्यूजन में मत पड़िएगा, यहां पे ऑप्शन डायरेक्ट याद रखिएगा कि ना ही पकड़ना है ना ही अपने पास में रखना है, किसको, जंगली जानवर को। इस तरह का कानून है। अब यहां पे कालबेलिया जो पाठ में है किसको दिक्कत होगा, तो दिक्कत होगा अब कालबेलिया के जो लोग सांपों का नाच वगैरह दिखाते थे उन लोगों को दिक्कत होगा। क्या दिक्कत होगा इससे? इससे ये दिक्कत होगा कि उनका जीवन यापन इसी से चलता था, नाच वगैरह इसी का दिखाते थे, दवा वगैरह लेके आते थे, जिसके फलस्वरूप लोग वहां खड़े रहते थे और उनसे दवा वगैरह खरीद लेते थे। अब क्या होगा कि अब वो ना रखना है ना पकड़ना है, अब रखना भी नहीं है पकड़ना भी नहीं है कि इस्तेमाल कैसे करेंगे। तो यहाँ पे उन लोगों को दिक्कत होगा कि उनका जो जीवन यापन था वो अच्छे तरीके से नहीं चल पाएगा। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट ये प्रश्न बन जाता है, लेकिन इसको पूछा जाएगा घुमा के घुमा के, यानी मारना पीटना नहीं है, इसमें जोड़ दिया जाएगा तो आप मारने पीटने के चक्कर में पड़ जाएंगे और उसको टिक कर देंगे, लेकिन ऑप्शन होगा यही दो सही। तो इसको रिमेंबर रखिएगा, याद करके रखिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन, हमारे देश में पाए जाने वाले सांपों में से केवल डैश डैश तरह के सांप ही जहरीले होते हैं। कितने तरह के सांप आपको जहरीले होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऑप्शन है पांच, चार, छह, सात। ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, जल्दी से बताइए कौन सा आंसर हो सकता है। पांच, चार, छह, सात। हमारे देश में यानी भारत में पूछा जा सकता है, भारत देश में पाए जाने वाले सांपों में केवल चार तरह के सांप जो होते हैं वो जहरीले होते हैं। कौन कौन से?
ये भी आगे आगे वही प्रश्न है कि कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे कितने तरह के सांप होते हैं, वो आपका कमेंट सेक्शन में उत्तर है चार, तो वो बिल्कुल सही है। चार तरह के जो सांप होते हैं वो जहरीले होते हैं। अब ये एक प्रश्न पूछा जाएगा कौन कौन से सांप, क्योंकि उससे भी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न बन जाता है कि आपको पता होना चाहिए कौन कौन से हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा ऑप्शन आपको दे दिया गया है याद करने के लिए, निम्नलिखित में से कौन से सांप जहरीले सांप हैं। वहां पे है नाग, करैत, दुबई, अफाई। इसका ऑप्शन इस तरीके से नहीं दिया जाएगा, इसका ऑप्शन दिया जाएगा एक ही में लिख दिया जाएगा नाग, करैत, दुबई, अफाई। यहाँ पे प्रश्न रहेगा कि भारत में जो है, यानी हमारे देश भारत में, इस तरह से प्रश्न पूछा जाएगा, हमारे देश भारत में चार तरह के जो सांप होते हैं वो जहरीले होते हैं, इनमें से कौन सा वैसा सांप का जोड़ा है या जो भी लिखे, निम्नलिखित में कौन सा ऐसा ऑप्शन है जो इन जहरीले सांपों को निर्दिष्ट करता है या वो है जहरीले सांपों का आ, मतलब ये ऑप्शन सही है जहरीले सांपों से संबंधित। तो वहां पे ऑप्शन दे देगा नाग करैत दुबई अफाई पहले ऑप्शन में, दूसरे में दे देगा नाग करैत अजगर और वो क्या कहते हैं कोबरा, ऐसे दे देगा। किसी और में कुछ और दे देगा, किसी और में कुछ और दे देगा। वो आपको टिक करना होगा किसको का नाम याद कर लीजिए, नाग। आप लोग जानते हैं नाग बाबा की पूजा करते हैं, हमेशा पूजा करते हैं ना, तो वो तो होगा ही, इंडिया में पूजा होता है तो वो तो रहेंगे ही। दूसरा करैत, करैत आपने देखा होगा, आप लोग गांव में जब सांप का मारने वारने का सीखते हैं तो कौन सा सांप निकला था, अरे करैत निकला था, तो वो भी जहरीला होता है, बहुत ही खतरनाक सांप होता है वो। तो दूसरा नाम आपको याद हो गया करैत। अब बच गया दो, तो दो नाम ऐसा है ना कि आपको कभी याद नहीं रहता है, तो वैसा नाम कौन सा है, तो वो है दुबैया और अफाई। दुबैया और अफाई याद कर ले, दुबैया अफाई, दुबैया अफाई। अगर ये याद कर लेते हैं तो आपका एक नंबर हो जाता है फिक्स, दुबैया और अफाई। याद हो गया। आगे बढ़े, देखिए जो भी क्वेश्चन आपके साथ चल रहे हैं उसे याद भी करते रहिए, थोड़ा सा लेवल हम थोड़ा कठिन कर रहे हैं ताकि मतलब घुमा के भी पूछा जाए तो बता दिया। तो दुबैया और अफाई, अफीम वगैरह जानते हैं ना, वो अफीम हो गया, दुबैया मतलब दबा हुआ अफीम, ऐसे याद करें दबा हुआ अफीम, तो दुबैया अफीम हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका आसान सा, सांप जब किसी को काटता है तो उसके डैश डैश खोखले जहर वाले दांत से उस व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। अब कौन कौन से ये खोखले जहर वाले हैं, यानी कौन एक दो तीन चार कितने तरह का उसका दांत है जिससे व्यक्ति के शरीर में वो जहर चला जाता है। कितने दांत होते हैं, दो तीन चार पांच छह सात, ये बताना है आपको। ऑप्शन है आपके तीन दो एक चार। कमेंट सेक्शन में लिखिए कितने दांत हो सकते हैं, बताइए जल्दी से। तीन दो एक चार, तीन दो एक चार कौन सा हो सकता है? तो अगर आपका आंसर है, आंसर है क्या कमेंट सेक्शन में, अगर आपका आंसर है ऑप्शन नंबर टू यानी दो, तो बिल्कुल सही है। इसका करेक्ट आंसर है दो। दो उसके आ, मतलब आ, ये होते हैं, दो खोखले जहर वाले दांत होते हैं जिससे व्यक्ति के शरीर में आ, मतलब उसका जहर चला जाता है। इसको पूछने के भी दो तरीके हैं।
अब दो तरीके क्या हो सकते हैं। एक तो पूछा जाएगा कि उसके खोखले जो जहर वाले दांत होते हैं वो कितने होते हैं। मान लीजिए किसी व्यक्ति को सांप काटता है तो खोखले जहर वाले कितने दांतों से काटता है, कितने दांत होते हैं जिससे वो काटता है और उसके फलस्वरूप शरीर के मतलब व्यक्ति के शरीर में जहर चला जाता है। तो आपने देखा होगा जहां फिल्म वगैरह में, जैसे नागिन वगैरह फिल्म आपने देखा होगा, तो जब भी आप देखते होंगे कि वहां पे निशान आपने देखा होगा, तो निशान देखा होगा तो वहां पे आपने देखा होगा कि दो बिंदु जैसा निशान दिखाता है। मूवी वगैरह में दो बिंदु जैसा निशान दिखाता है। कभी आपने सोचना सोचा है क्यों मूवी वगैरह में दो ही बिंदु दिखाया जाता है? क्योंकि दो ही दांत होते हैं, दो ही खोखले जहर वाले दांत होते हैं। तो एक प्रश्न ये हो गया कितने होते हैं, तो हो गया दो। अब एक और प्रश्न बनेगा कि वो दोनों दांत जो होते हैं वह कैसे होते हैं? खोखले होते हैं, जहर से भरे हुए होते हैं, कैसा होता है? कुछ भी ऑप्शन दे दिया जाएगा घुमाने के लिए कि याद रखिए दो खोखले जहर वाले दांत होते हैं, दो खोखले जहर वाले दांत होते हैं, दो भरे जहर वाले दांत होते हैं। इस तरह का ऑप्शन दे देगा, लेकिन शब्द याद रखिएगा खोखले। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। मुझे ऐसा नहीं विश्वास है कि आप अच्छा कर रहे होंगे, यानी जो भी कमेंट सेक्शन में उत्तर है वो आपका बिल्कुल सही है। लाइव में थोड़ा सा नेटवर्क प्रॉब्लम पता नहीं क्यों हो रहा है, जिसके कारण दिक्कत हो गया था कल, इसलिए हम सोचे ऑफलाइन ही आपको दे दिया जाए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, जिस व्यक्ति को सांप ने काटा है उसे तुरंत जहर को खत्म करने वाली सिरप दी जाए। यह सिरप ही बनाया जाता है और सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों में मिलता है। एक सिरप का चर्चा हमेशा होता है कि जब भी व्यक्ति को सांप वगैरह काटता है तो उन्हें क्या दी जाती है? सिरप दी जाती है। तो ये सिरप जो होता है किससे बनाया जाता है और सभी सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पर भी ये सिरप उपलब्ध होता है। तो ये कमेंट सेक्शन में आप इसका जवाब बताइए। ऑप्शन है आपके सामने सांप के जहर से, जड़ी बूटी से, अंग्रेजी अंग्रेजी कोई दवाखाना से दवा होता है वो अंग्रेजी दवा, और जिसे आप लोग हमेशा अंग्रेजी दवा के मतलब जो भी दवा खाते हैं अधिकतर अंग्रेजी दवाखाना से ही लेके खाते हैं, तो वो दवा। और चौथा उपरोक्त सभी, यानी सभी तरह के। तो ये कमेंट सेक्शन में आपको लिखना है। तो जिनका भी उत्तर कमेंट सेक्शन में क्या है, एक बिल्कुल सही है। इसका भी जवाब है कमेंट सेक्शन में एक, सांप के जहर से। मान लीजिए किसी व्यक्ति को सांप ने काट लिया है, अब उसको क्या दिया जाए कि वो जो है मतलब जहर है वो समाप्त हो जाए, तभी तो आदमी जीवित रहेगा, नहीं तो थोड़ी देर में आदमी मर जाता है। तो इसके लिए क्या मतलब दिया जाता है? इसके लिए एक सिरप बनाया गया है, वो सिरप दिया जाता है। वो सिरप जो होता है किससे बनाया जाता है ये पूछा जाता है, क्योंकि आपने देखा होगा बहुत सारे सरकारी स्वास्थ्य केंद्रों पे होता है जिसको दे दिया जाता है और आदमी जीवित हो जाता है। कभी कभी वहां पे ना क्रॉस करके मतलब जो साइन होता है क्रॉस का गुणा वाला, तो उस तरीके से उसे काट के जितना होता है उसको निकाला जाता है, फिर पैर को बांध के ना वहां लेके जाते हैं, फिर उनको दवा दिया जाता है। तो ये जो सिरप है वो किसके बनाया जाता है? तो ये सांप के जहर से। आपने सुना होगा लोहा को लोहा काटता है, तो सांप के जहर को कौन काटेगा? सांप का जहर ही काटेगा। बस वही है कि अगर काटा है तो ये सिरप जो होता है वो किससे बनाया जाता है? तो वो बनाया जाता है आपका सांप के जहर से। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा है। अगला क्वेश्चन, एबीएस कक्षा पांच पाठ दो के किस्से किस्सा की शुरुआत करने से पहले बच्चों के डैश डैश अनुभवों पर बात करने से किस्सा और दिलचस्प बनाया जा सकता है। पहला पेड़ से जुड़े, दूसरा सांपों से जुड़े, तीसरा एक और दो दोनों, चौथा इनमें से कोई नहीं। ये आपको कमेंट सेक्शन में लिखना है कि इसका जवाब क्या हो सकता है। तो जाहिर सी बात है पाठ किससे बाबू को रिलेटेड है, तो ये पाठ बाबू सांप से रिलेटेड है, तो किसकी चर्चा करेंगे? सांपों से जुड़े बातें करेंगे तो उन्हें और मजा आएगा और और दिलचस्प हो जाएगा ये पाठ। तो ये करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर टू, ये तो पहले ही हमने बता दिया। चलिए जिन्होंने पहले जवाब दिया होगा उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, सांपों से जुड़े। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। एबीएस कक्षा पांच के पाठ दो में डैश डैश बच्चों को सांप से डसने वाले दांत, शहर की थैली और उसे निकालने के तरीकों के में तरीकों के बारे में बताया जा सकता है। पहला किताब की सहायता से, दूसरा चित्रों की सहायता से, तीसरा जिंदा सांप दिखाकर, चौथा इनमें से कोई नहीं। ये कमेंट सेक्शन में लिखा है कौन सा आंसर इसका सही हो सकता है क्वेश्चन नंबर चौदह का। लिखिए कमेंट सेक्शन में, हम आपको बताते हैं इसका करेक्ट आंसर। दोनों मैच होता है, इसका मतलब आपने पढ़ाई अच्छे तरीके से किया है, यानी बुक आपने पढ़ा है, ये सारे बुक के ही हैं। जिन्होंने इसका जवाब ऑप्शन नंबर टू दिया है उससे जैसे ही हो सकता है। अब यहाँ पे हमेशा हम कहते हैं प्रैक्टिकल रूप से दिखाइए सांप को, क्या होता है ना, प्रैक्टिकल रूप से दिखाइए। तो यहाँ पे प्रैक्टिकल रूप से सांप दिखाइएगा तो हो जाएगा गड़बड़, इसलिए ऑप्शन नंबर टू सही है, चित्रों की सहायता से। प्रैक्टिकल रूप से सारा चीज दिखाना चाहिए, लेकिन अगर जो भयानक हो, आप गेंडा का बात बता रहे हैं, आप गेंडे को लाके खड़ा कर दीजिए, पता चले एक दो स्टूडेंट को कुछ कर देगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा। तो इसका कमेंट करेक्ट आंसर है आपका चित्रों की सहायता से। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पंद्रह। कालबेलिया के पार्टी में निम्नलिखित में से कौन सा प्रयोग होने वाले बाजे हैं? कालबेलिया के पार्टी में निम्नलिखित में से कौन सा प्रयोग होने वाले बाजे हैं? पहला है बिन तुम्बा, बिन और तुम्बा, दूसरा है खंजरी, तीसरा है ढोल और चौथा उपरोक्त सभी। इसका जवाब दीजिए। ये तो पहले भी हमने क्वेश्चन पूछा था, लेकिन हमने ये नहीं पूछा था कि ये जो प्रयोग होने वाले बाजे हैं, ये पूछा जा सकता है प्रयोग होने वाले कौन बाजे हैं। देखिए एक ही प्रश्न के दो जगह मतलब प्रश्न बनने, एक तो पूछा जा सकता है कि आ, ये निम्न में से कौन सा भिन्न है। अब भिन्न है तो किस तरीके से भिन्न है, मतलब लौकी का बनाया गया था, सूखे लौकी का। अब एक और पूछा जा सकता है कि बाजे कौन कौन से इस्तेमाल हो सकते हैं। कमेंट सेक्शन में जवाब लिखिए, फिर हम मैच करते हैं कि आपका जवाब सही है कि नहीं है। आपने एनसीईआरटी बुक पढ़ा ही है, हमने बताया था कि दस तक पढ़ लीजिए लेसन, आज हम दो लेसन करेंगे, फिर नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आपका जवाब कौन सा है? मेरे ख्याल से बिन और तुम्बा होना चाहिए, आपको क्या लगता है? नहीं, चारों। चलिए इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर चार यानी उपरोक्त सभी। जिसका भी उत्तर है उपरोक्त सभी वो बिल्कुल सही है।
आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, वो ये है क्वेश्चन नंबर 16, निम्नलिखित में से कौन सा सूखी लौकी से बनाए जाते हैं? ये तो <laughs> बताना नहीं पड़ेगा, स्टार्टिंग में ही हमने पूछ लिया था। देखिए एक एक चीज इसमें लिखा गया है, एक एक क्वेश्चन इसमें बना हुआ है और अच्छा बना हुआ है। बीन, खंजरी, तुम्बा, उपरोक्त सभी, इसमें से देखा जाए तो कौन सा निम्नलिखित सूखी लौकी से बनाए जाते हैं, ये पूछा गया है। ऑप्शन इस तरीके से नहीं देगा, एक में देगा बीन खंजरी तुम्बा, एक में देगा आपका बीन ढोल खजरी खंजरी, एक में देगा मतलब सब में ढोल लगा देगा, एक में ढोल नहीं रहेगा, जिसमें ढोल नहीं रहेगा वही होगा। तो इसमें क्या है, ढोल नहीं है, इसका मतलब कौन सा आंसर सही हो जाएगा बाबू, को उपयुक्त सभी हो जाएगा। थोड़ा सा डिफिकल्ट इसको किया जाएगा, ये तो याद करने के लिए दिया गया है ताकि आपका दिमाग जो होता है कंफ्यूज नहीं हो, उस समय जाए टिक कर दें। को बीन, खंजरी और तुम्बा जो होता है ये सूखी लौकी से बनाए जाते हैं, और ढोल जिसके बारे में चर्चा की जा रही थी वो इससे नहीं बनाए जाते। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अब क्वेश्चन है 17, ईवीएस कक्षा 5 के पाठ 2 के किस्से में डैश डैश को दर्शाया गया है। इस तरह के और समुदायों पर बातचीत करने से स्पष्ट किया जाता है कि अक्सर इन लोगों का जानवरों के प्रति क्रूर व्यवहार नहीं होता जैसी आम धारणा है। मतलब इस पाठ में किस्से को दर्शाया गया है, यानी जो कालबेलिया के बारे में सारा चीज बताया गया वो किस्सा। इसी तरह के और समुदायों पर बातचीत करने से स्पष्ट स्पष्ट किया जा सकता है, माने और भी बातचीत समुदाय पे किया जाए तो उस पर स्पष्ट किया जाता है कि, कि अक्सर इन लोगों का जानवर के प्रति क्रूर व्यवहार नहीं होता है। आपने देखा होगा कि ये इनकी पूंजी होती है, सांप जो होते हैं इनकी पूंजी होती है, शादी विवाह में ये देते हैं अपने आ, मतलब जो भी बेटी के शादी होता है उसमें क्या करते हैं, ये तोहफे के रूप में देते हैं। लीजिए सांप, आपके यहाँ सांप दे दिया जाए तो क्या कीजिएगा, एक ही बार कहिएगा शादी नहीं होगा, <laughs> उसी समय घर भाग जाइएगा, लेकिन वहां पे दिया जाता है। तो ये देखा जाए तो ये क्रूर व्यवहार नहीं होता है। तो इसमें ऑप्शन आपको बताना है, सांपों और सपेरों और सांपों की आपसी संबंध, दूसरा सांप सपेरों और सांपों की आपसी निर्भरता, तीसरा एक और दो दोनों, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो ये कमेंट सेक्शन में लिखना है कौन सा आंसर आपका सही हो सकता है। कोई इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 3 सही है, एक और दो, सांप सपेरों और सांपों की आपसी संबंध तथा सपेरों और सांपों की आपसी निर्भरता, आपसी निर्भरता को मतलब दोनों चीजों को इस बुक में दर्शाया गया कि दोनों में संबंध क्या है और दोनों आ, मतलब निर्भर कैसे है, इस चीज को इस पाठ में दर्शाया गया। एक प्रश्न जो 2018 में पूछा गया था, आप जानते हैं कि जो एग्जाम होता है मतलब आपका 2000 सन 2018 है, दिसंबर 2018 CTET का जो एग्जाम होता है उसमें एनसीईआरटी बुक से क्वेश्चन नहीं आए थे, लेकिन एक क्वेश्चन आया था तो हमने यहाँ पे डाल दिया गया है, हमने डाल दिया है ताकि आपको कभी पूछ लिया जाए। वैसे ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि हमेशा एनसीईआरटी बुक से ही आता है, 2018 छोड़ दिया जाए तो। इसमें देखा जाए तो क्वेश्चन विश्व का सबसे लंबा सांप कौन सा है, ये क्वेश्चन था, विश्व का सबसे लंबा सांप कौन सा है। तो पहला है एनकोंडा, दूसरा अजगर, तीसरा है वाइपर और चौथा ये है रेटिकुलेटेड पेथोन या जालीदार अजगर। तो यहाँ पे बहुत सारे लोगों का आंसर था एनाकोंडा, क्योंकि मूवी भी देखते हैं बड़ा सा सांप दिखाता है, और जब बड़ा सा सांप दिखाता है तो ऑप्शन हो जाता है गलत, क्योंकि उसका आंसर वो नहीं था। आंसर था आपका कौन सा, कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए। 2018 का बनाया है ना आपने प्रीवियस ईयर, कौन सा होगा? तो इसका करेक्ट आंसर होगा 18 का आपका ऑप्शन नंबर 4 बिल्कुल सही है, और वो है रेटिकुलेटेड पेथोन या जालीदार अजगर। ठीक है, तो मूवी वगैरह पे ज्यादा विश्वास करके एनाकोंडा को मत कर दीजिएगा, नहीं तो हो जाएगा गलत। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन ये लास्ट है, 19 नंबर क्वेश्चन, ईवीएस पाठ्य पुस्तक में सपेरों का एक अध्याय है, इसका उद्देश्य बच्चों को जागरूक करना और संवेदनशील बनाना है। अब किस चीज के लिए इसका मतलब क्यों जागरूक करना है, क्या संवेदनशील बनाना है, ये ऑप्शन टिक करना है आपको। इसका करेक्ट आंसर तो इसी में लिख दिया गया है, जो भी लास्ट क्वेश्चन आएगा उसका करेक्ट आंसर आपको मिल जाएगा। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर 2 कि सपेरो, सपेरे सांपों को नुकसान नहीं पहुंचाएं और उन्हें अपनी आजीविका से वंचित करने से पहले विकल्पों को प्रदान करने की आवश्यकता है। यानी जो सपेरे होते हैं सांपों को नुकसान नहीं पहुंचाए और उन्हें अपनी आजीविका से वंचित करने से पहले विकल्पों को प्रदान करने की आवश्यकता है। यानी आ, मतलब जो भी जिस पे वो जीवन जी रहे थे उसके लिए उन्हें विकल्प प्रदान करने की आवश्यकता है ताकि आराम से जी सके। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, अगले लेसन पे। लेसन नंबर 3 है आपका चखने से पचने तक। पहला है खाने की चीजों का स्वाद कैसे कर सकते हैं, जो भी हम खाना खाते हैं उसका स्वाद कैसे कर सकते हैं। ऑप्शन है आपके सामने, पहला हम जीभ से चक्कर, दूसरा है नाक से सूंघकर, तीसरा है एक और दो, और चौथा इनमें से कोई नहीं। तो ये जो क्वेश्चन है इसका जवाब आपको बताना है कमेंट सेक्शन में। देखते हैं मैच होता है या नहीं, जल्दी से जवाब बताइए। चीजों का स्वाद कैसे पता कर सकते हैं आप, जल्दी से बताइए। जाहिर सी बात है कि आप कहेंगे कि अगर कोई चीज मेरे जेब पे चली जाए तो क्या होगा, पता चल जाएगा। लेकिन एक बात हम आपको बताना चाहते हैं कि कभी-कभी महक के पीछे भी आप भागते हैं, आह क्या स्वादिष्ट महक रहा है, क्यों कहते हैं? तो आंसर कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर 3, यानी एक और दो दोनों। हम जीभ से चक्कर भी और नाक से सूंघकर भी पता कर सकते हैं। आप गए नाक से सूंघ, आह क्या स्वादिष्ट लग रहा है, तो वही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, यानी पहला का आंसर हुआ 3, जिनका भी उत्तर 3 है, यानी एनसीईआरटी बुक आपने पढ़ा है। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। अगले क्वेश्चन की तरफ ये है आपका 2 नंबर, डैश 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 का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है। मिर्च, मिर्च का नाम सुनिएगा मुंह में पानी आ जाएगा। प्याज, देखिए, मिर्च भी पानी ला सकता है, प्याज भी पानी ला सकता है और खट्टी इमली भी पानी ला सकता है, लेकिन सबके पानी में थोड़ा थोड़ा अंतर है। मिर्च तो पानी पीने के लिए मजबूर कर देगा, बहुत तीता लगा, और प्याज अगर लग जाए तो क्या होगा, आंखों से पानी आ जाएगा, और खट्टी इमली हो तो क्या होगा, मुंह में पानी आ जाएगा। तो तीनों पानी से ही रिलेटेड है, इसलिए प्रश्न को ये डाला गया। बहुत ही आसान सा प्रश्न है और मुझे नहीं लगता कि इस तरह का प्रश्न CTET में पूछा, पूछने के लिए तो कुछ भी पूछा जा सकता है। चलिए याद कर लीजिए। तो ये तो सभी लोग जानते हैं और बता भी सकते हैं, और ये भी पता चल गया कि तीनों पानी से ही संबंधित है। मिर्च पानी पिलाता है, पानी पीने के लिए मजबूर करता है, मिर्च ज्यादा खा लीजिए। प्याज लग गया तो आंखों से पानी निकल आता है, और मुंह में पानी की जब भी बात आए तो खट्टी इमली। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, खाना धीरे धीरे खाना चाहिए, ठीक से चबा चबा कर, डस डस तभी खाना अच्छे से पचेगा। अब ये बार पूछा गया, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है, यानी थोड़ा दिक्कत वाला क्वेश्चन है, इसका आंसर बताना है। सत्तर से पचासी बार, चालीस से पैंतालीस बार, बीस से पच्चीस बार और साठ से पैंसठ बार। कौन सा आंसर हो सकता है? जल्दी से इसका करेक्ट आंसर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर आपका कमेंट सेक्शन में कौन सा है, एक, दो, तीन, चार। बिल्कुल सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर तीन, वो है आपका बीस से पच्चीस बार। देखिए खाना जो होता है ये दो तीन तरीके से पूछा जा सकता है। पहला तो खाना जो होता है तेजी से खा लेना चाहिए, मतलब अगर हम बहुत जल्दी में हैं तो तेजी से गप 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 खा लीजिए, पता चले पचेगा ही नहीं तो वही होगा। आप गाय भैंस तो है नहीं कि बाद में क्या करेंगे, जल्दी जल्दी खा लेंगे, बाद में मतलब मुंह में चबा चबा कर खाएंगे, पेट से निकालेंगे फिर चबा चबा। अच्छा इसको क्या कहते हैं, ये साइंस में हमेशा क्वेश्चन, छोड़िए उसको, साइंस पे नहीं चला। तो उसको क्या करेंगे कि दोबारा मुंह में लेके आएंगे, उसको चबा चबा खाएंगे, ऐसा तो हम कर नहीं सकते। इसलिए हमें खाना जो खाना चाहिए कैसे खाना चाहिए, धीरे धीरे खाना चाहिए, ठीक से चबा चबा के खाना चाहिए ताकि पूरा लार उसमें मिल जाए और खाना अच्छे तरीके से पचे। नहीं तो नहीं ऐसा करेंगे तो होता क्या है, कहते हैं कि बहुत पेट में ना बहुत गड़बड़ी है, लग रहा कि अम्ल हो गया है। अच्छा एक प्रश्न पूछा गया था जो एनसीईआरटी मतलब ईवीएस में नहीं है, वो प्रश्न था आपका मतलब 2019 में ही पूछा गया होगा। उसमें प्रश्न पूछा गया था जो पेट में जो मतलब जो पाया जाता है पेट में जिससे भोजन पचता है वो क्या होता है, अम्लीय होता है, क्षारीय होता है, ये पूछा गया था। वो जान लीजिएगा, एचसीएल होता है वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है जो भोजन को पचाता है, वो अम्लीय होता है। क्या होता है, अम्लीय होता है। तो यहाँ पे हम बात कर रहे थे कि खाना जो होता है वो ठीक से चबा चबा कर खाना चाहिए, तभी खाना अच्छे से पचेगा, नहीं तो नहीं पचेगा ना, तो कहेंगे पेट में गैस हो गया, ठीक ही नहीं हो रहा। खाइए तेजी से खाइएगा तो वो होगा ही, तो धीरे धीरे खाइए। और कितना बार चबाना है ये भी देख लीजिए, लिखा हुआ है आपके एनसीईआरटी बुक ईवीएस में आसपास नाम से जो जाना जाता है, आसपास नाम लिखा रहता है उसमें। तो ये कितना बार चबाना है बाबू? 20 से 25 बार। आज के बाद रोटी कैसे खाना है? पूरा चबा के लार उसमें लगेगा, तब अंदर जाएगा तो पचेगा, तो क्या होगा? बीमारी नहीं होगा गैस का। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 3। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4। हमारे मुंह में डैश डैश भोजन पचाने में सहायता करता है, कौन सा? एचसीएल, लार, क्षार, लवण। बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये प्रश्न बनाया गया है, क्या बात है। मतलब अभी तक लगा कि कोई जो प्रश्न है वो अच्छा है। ये है भोजन पचाने में सहायता करता है, मुंह में, हमारे मुंह में भोजन पचाने में सहायता करता है। बहुत ही बेहतरीन सवाल, मतलब इतना बेहतरीन है कि ये आपको फंसा सकता है। अब देखिए प्रश्न कैसे पूछा गया है, मतलब इतने ही अच्छे तरीके से पूछा गया है। मुंह में जो होता है, अगर जनरल रूप से आप देखेंगे, अरे कौन पचाता है? एचसीएल पचाता है, या अभी सर तो बता रहे थे भोजन जो होता है पचाता है, एचसीएल मदद करता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। लेकिन इन्होंने शब्द लगा दिया हमारे मुंह में। हमारे मुंह में कौन पचाता है? तो हमारे मुंह में हमने बताया कि पूरा लार उसमें लगेगा ना तभी भोजन पचेगा। हमने बताया था ना कि लार जो होता है वो होगा मुंह में, पेट में जाएगा तो एचसीएल अपना काम करेगा। और यहाँ पे देखिए क्षार और लवण भी डाल दिया गया, अम्ल मतलब इसमें नहीं डाला गया है, क्षार और लवण डाल दिया गया है। यानी यहाँ पे अगर अच्छे तरीके से आप पढ़ाई पढ़ते हैं तो यहाँ पे एक चीज तो क्लियर हो गया, लार इसका आंसर होगा। दूसरा आंसर होगा कि पूछ दिया जाएगा जो पेट में जो भोजन पचता है तो वो क्या होता है? अम्ल होता है, ठीक है, क्योंकि क्षार और लवण दिया गया था, अम्ल इसमें ऑप्शन नहीं दिया गया, तो क्या होगा बाबू? अम्ल होगा। तो यहाँ पे पाला मतलब मुंह में जो भोजन पचता है वो लार के सहायता से पचता है। लार मतलब मुंह में क्या मिलता है? मुंह में जब हम भोजन लेते हैं, मुंह में अगर बात किया जाए तो क्यों हम चबाते हैं पूरा, तो ये आपका लार के जरूरत के लिए लार ही होता है। कभी कभी आपने देखा होगा गैस वगैरह आपको ज्यादा हो गया है ना, खूब लार ऐसे ऐसे करके खूब लार अंदर लेके जाइए। जैसे आपने देखा होगा कि हाजमोला वगैरह खाते हैं, हाजमोला क्या करता है? कुछ करता है उसमें कुछ ऐसा होता है कि सबको मार देगा? नहीं, वो करता क्या है, आपके मुंह से ना लार निकालता है बहुत ज्यादा, और वो जाके ना पचाता है भोजन। आप समझ गए बीमारी कहाँ से स्टार्ट हो रहा है? बीमारी आप ही स्टार्ट करते हैं अम्ल वगैरह का, जितना होता है ना बहुत तेजी से खटखट खटखट खाना शुरू कर देते हैं। वो खटखट मत कीजिएगा, आप चबा के खाइएगा, पूरा लार जाएगा, एकदम बेहतरीन पेट रहेगा, एकदम घूमिए मस्ती में। चलिए क्वेश्चन बन गया आपका, आंसर भी मिल गया। दिक्कत होगा तो कमेंट सेक्शन हाजिर है, वहां कीजिए। ये क्वेश्चन नंबर 5 है, जब हमें भूख लगती है तो क्या होता है? जब आपको भूख लगती है तो क्या होता है? पहला, सर में दर्द होता है, दूसरा, गुस्सा आता है, तीसरा, थका थका महसूस करता हूं या रोता हूं, चौथा, उपरोक्त सभी। ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, जल्दी से बताइए कौन सा आंसर हो सकता है।
और इसका जिसका भी जवाब है ना कमेंट सेक्शन में चार, वो बिल्कुल सही है, उपरोक्त सभी। यहाँ पे जब पाठ की शुरुआत होती है ना, कुछ बच्चे बातचीत करते हैं कि भूख लगता है तो तुम्हें क्या होता है, तो वो एक बोलता है मेरे सर में ना दर्द हो जाता है, भूख लगता है तो। एक कहता है बहुत गुस्सा आता है हमको। एक बात आपने देखा भी होगा कि जब आपको भूख लगा होगा ना, कोई भी कहानी इधर उधर करने लगता है ना कि बहुत तेज गुस्सा आता करता है कि उसी समय मार दे उसको, होता है ना। तो याद रखिएगा, ये सर में दर्द होता है, दूसरा गुस्सा भी आता है, प्रैक्टिकल लाइफ में भी आप जानते हैं। अब भूख लगा रहेगा, आपसे कोई कहे कि खेत कोड़ दीजिए पूरा उधर, मतलब पूरा जोत दीजिए, कुदाल से ये कर दीजिए, तो आपसे होगा पहले ही कहिएगा बहुत ज़्यादा ये हो गया, थक गए हैं हम, यानी थका थका महसूस करते हैं। और ज़्यादा छोटे बच्चे हैं, ज़्यादा काम कराएगा लोग भूखे हुए हैं तो रोना शुरू कर देते हैं, रोता हूँ। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। लगता है लंबा वीडियो हो जाएगा क्या, इसी लेसन में खत्म कर देंगे, फिर नेक्स्ट लेसन फिर कभी। नीतू को पूरा दिन लगातार उल्टी होती रही, साथ में दस्त भी लग गए थे। उसके पिताजी ने उसे पानी में डैश डैश घोलकर पीने के लिए दिया। पहला चीनी, दूसरा नमक और चीनी, तीसरा नमक, चौथा नींबू और चीनी और नींबू। नींबू पानी आ रहा था, चीनी और नींबू, चलिए कहते हैं चीनी और नींबू। तो ये चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन में से आपको टिक करना है कौन सा आंसर सही है, कमेंट सेक्शन में बताइए। देखिए होता क्या है इसमें कि कोई नीतू नाम की लड़की है, उसको लगातार उल्टी हो रहा है, साथ में दस्त भी होने लगे थे। अब इसके लिए पिताजी ने उसे कुछ घोल मिला के, यानी कुछ लिक्विड दिया और गट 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 पीली, ठीक होना शुरू हो गया। बताइए क्या दिया गया था, मतलब उसके पास एनर्जी आ गया, एनर्जी लॉस था। तो, तो जिसका भी करेक्ट आंसर है, क्या करेक्ट आंसर है वो आपको बताना है। तो जिसने भी उत्तर दिया है चीनी, नहीं, ऑप्शन नंबर टू जिसने दिया है नमक और चीनी, वो बिल्कुल सही है। यानी उन्होंने घोल में क्या दिया था, नमक और चीनी। किसमें घोला था, को पानी में घोला था। ये पानी भी याद रखिएगा, नमक चीनी भी याद रखिएगा, किसमें इस्तेमाल हुआ था, को लगातार उल्टी और दस्त होने लगा लगता है। तो चलिए आगे अगले क्वेश्चन में चलते हैं। नीतू को पूरा दिन लगातार उल्टी होती रही, साथ में दस्त भी लग गए थे। उसके लिए पिताजी ने उसे पानी में नमक और चीनी घोलकर पीने के लिए दिया। नहीं, नमक चीनी तो दे दिए घोल में। शाम को डॉक्टर के पास जाने के लिए बिस्तर से उठी तो चक्कर खाकर गिर पड़ी। और शाम को उठती है डॉक्टर पे जाने के लिए, तो बिस्तर बिस्तर से उठी है, चक्कर खा रही है और गिर जाती है। वे उसे गोद में उठाकर डॉक्टर पे ले गए, जो उसके फादर थे उसको गोद में उठाए और डॉक्टर के पास ले गए। डॉक्टर ने नीतू को अस्पताल अस्पताल में भर्ती भर्ती होने के लिए कहा। अब डॉक्टर देखा कि चक्कर खा के गिरी है, चलो अस्पताल में भर्ती करा दीजिए। और इसके साथ ही कहा, साथ में कुछ और भी कहा। अब क्या कहा ये हमको नहीं पता, ये आपको पता है क्योंकि आपने एनसीईआरटी बुक पढ़ा है। ऑप्शन हम आपको बता देते, शायद इसी में से कोई होगा। ग्लूकोज चढ़ाने के लिए कहा है, खून चढ़ाने के लिए कहा है, पानी चढ़ाने के लिए कहा है, या उपरोक्त सभी चढ़ाने के लिए कह दिया है। मैंने सभी चढ़ा दो।
अब ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि चक्कर खा के गिर गई है, अस्पताल में डॉक्टर साहब कह दिए भर्ती करा दो और साथ में कुछ और भी कहा कि ये चढ़ा दो। अब क्या चढ़ा है? आपने सुना होगा कि मतलब अरे उनको दिक्कत हो गया, पानी चढ़ा दो। ये भी सुना होगा आपने, खून चढ़ाने, खून का कमी हो गया है, हेमोग्लोबिन कमी है, खून चढ़ा दो। ग्लूकोज की कमी हो गया, ग्लूकोज चढ़ा दो। इनमें से सभी चढ़ा दो, यानी चारों ऑप्शन चढ़ा दो। कमेंट सेक्शन में जवाब दीजिए, देखते हैं आपका आंसर मैच होता है कि नहीं। जिसका भी आंसर है ऑप्शन नंबर टू, नहीं, जिसका भी आंसर है ऑप्शन नंबर एक, वो बिल्कुल सही है, ग्लूकोज चढ़ाने के लिए। कौन सा आंसर होगा? ग्लूकोज चढ़ाने के लिए उन्होंने कहा था। आगे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ग्लूकोज डैश डैश के रूप में हमारे शरीर को ताकत देता है। ग्लूकोज का थोड़ा ये को होता है उसका क्या कहते हैं, मतलब केमिस्ट्री अगर जानते होंगे तो इसका सूत्र वगैरह होता है, लिख दीजिएगा तो कमेंट सेक्शन में और भी बच्चे जान जाएंगे। ये इसमें काम नहीं आएगा, सिक्स टू एट में काम आएगा। लिख दीजिए, चीनी का भी लिख दीजिए, ग्लूकोज का भी लिख दीजिए, अगर साइंस में केमिस्ट्री पढ़े हुए हैं तो। चलिए क्वेश्चन वो नहीं है, क्वेश्चन है ग्लूकोज डैश डैश के रूप में हमारे शरीर को ताकत देता है, खून के रूप में, शुगर के रूप में, पानी के रूप में, ऑक्सीजन के रूप में। कमेंट सेक्शन हाजिर है, बताइए, पढ़ा तो है अपने आसपास ना, जवाब दीजिए। ग्लूकोज जो होता है हमारे शरीर के, हमारे डैश डैश के रूप में हमारे शरीर को ताकत देता है। किसके रूप में देता है? ग्लूकोज यानी शुगर। किसके रूप में ताकत देता है? ये शुगर के रूप में ताकत देता है। ग्लूकोज शुगर के रूप में हमारे शरीर को ताकत देता है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। अगला क्वेश्चन तो बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है, चलिए पढ़ लेते हैं और इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनेंगे। इसका मतलब बड़ा क्वेश्चन यानी बहुत सारे प्रश्न। मार्टिन सन 1822 में 18 साल का था। मार्टिन कितने साल का था 1822 में? 18 साल का। बहुत तंदुरुस्त था, बहुत मजबूत थे। और कितने साल के थे? तो 18 साल के। ये भी याद रखिएगा क्योंकि 18 साल के बाद ही आप कहीं जा सकते हैं, नौकरी वगैरह मिल सकता है। मतलब 18 के बाद मन वोट देने जाते हैं तो याद रखिए 1822 यानी 18 साल वोट देने के लिए तैयार। जब वो गोली से जख्मी हुआ तो उसे डॉक्टर बोमेंट के पास ले गए। अब लड़ाई झगड़ा में गए थे, अब वहां पे क्या हो गया, गोली लग गया। गोली लगने के बाद उन्हें एक डॉक्टर थे जिनका नाम था बोमंट, बोमोंट, उनके पास ले गए। डॉक्टर ने मार्टिन की अच्छी तरह मरहम पट्टी की। उन्हें बहुत अच्छे तरीके से देखा कि गोली लग गया है तो अच्छे तरीके से उन्हें मरहम पट्टी कर दिया मार्टिन का। धीरे धीरे उसका जख्म ठीक होने लगा। देखा गया कि धीरे धीरे उनका जख्म जो हो गया ठीक होने लगा, पर पेट का छेद नहीं भरा। नहीं, पेट में एक जो छेद हो गया था जहां गोली लगा था, वो क्या हुआ ना, वो मतलब नहीं भरा। लगभग डेढ़ साल के बाद डॉक्टर ने देखा कि मार्टिन के पेट में एक अद्भुत खिड़की सी बन गई है। अब लगभग डेढ़ साल के बाद उन्होंने देखा कि मार्टिन के शरीर में अद्भुत एक खिड़की सा जहां छेदवा हुआ था ना, वहां पे खिड़की सा बन गया।
पेट की चमड़ी ने बढ़कर छेद को ढक तो लिया था, पेट की चमड़ी जो होती ढक ढक लिया था उसको, लेकिन ठीक इस तरह जैसे एक फुटबॉल का वाशर होता है, लेकिन इस तरीके से ढका था जैसे फुटबॉल का जो वाशर होता है ना उसी तरीके से ढका था। डॉक्टर ने 9 साल प्रयोग किए। डॉक्टर ने कितने साल प्रयोग किए ये भी पूछा जा सकता है, नाम भी पूछा जा सकता है। उन्होंने 9 साल प्रयोग किए। एक ट्यूब से पेट में से कुछ पाचक रस निकाला और उन्होंने एक ट्यूब के सहायता से क्या निकाला, पाचक रस, जिससे भोजन पचता है। फिर 10 मिलीलीटर पाचक रस में एक उबली हुई मछली के 20 बारीक टुकड़े डालकर सुबह 8:30 बजे रख दिए। अब क्या किया उन्होंने, एक मछली का 20 बारीक टुकड़ा किया और सुबह 8:30 बजे तक उसे रख दिया। इस गिलास को उतरते ही ताप गिलास को उतने ही तापमान में रखना जितना आमतौर पर पेट के अंदर होता है। अब उतने ही तापमान पे रखा उन्होंने। अब प्रैक्टिकल कर रहे थे, डॉक्टर थे भाई, खोज कर रहे थे, तो आप लोग तो उस स्तर से पढ़ते नहीं है, ना ही बहुत सारे टीचर पढ़ाते नहीं है। तो ये देखिए प्रैक्टिकल रूप में डॉक्टर इतने तेज तरार थे कि उन्होंने खोज किया। खोज करने के लिए उन्होंने क्या किया, उतने ही तापमान पे उसे रखा। लगभग डैश डैश दोपहर के 2 बजे तक उन्होंने देखा कि मछली के सभी टुकड़े पूरी तरीके से घुल चुके थे। अब ये पता चलना था कि आखिर ये जो मछली है वो कैसे पेट में जाके पच जाती है। इसके लिए उन्होंने ट्यूब की सहायता से निकाल लिया। निकालने के बाद वो मछली का मछली का टुकड़ा किया, फिर उसी में डाल दिया और सुबह में देखा कि सारी मछली जो है घुल चुकी है, यानी गायब है। अब ये देखिए कितने देर के लिए वो रखे थे, पाँच सौ सेंटीग्रेड, दो सौ सेंटीग्रेड, माने तापमान उसका कितना था लगभग 500 सेंटीग्रेड, 200 सेंटीग्रेड, 300 सेंटीग्रेड, 400 सेंटीग्रेड, ये पूछा जा सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आ, हमें लगा कि कितना समय के लिए बोला गया, कि समय तो इसमें लिखा ही हुआ था। तो यहाँ देखा जाए तो आपका ऑप्शन नंबर 3 सही है। अब पेट का तापमान कितना होता है ये यहाँ पे प्रश्न बनता है, तो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3, 300 सेंटीग्रेड। कितना तापमान था तो लगभग 300 सेंटीग्रेड था। तो आगे अगले क्वेश्चन पे बढ़े, चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। जब हम डस डस होता है तो खाना ठीक से नहीं पचता, खुश होते हैं, दुख या परेशान होते हैं, तीसरा दौड़ते रहते हैं और चौथा हंसते रहते हैं तो भोजन नहीं पचता। बताइए कमेंट सेक्शन में कब आपका भोजन नहीं पचता। ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन है, आपने देखा भी होगा कब। कमेंट सेक्शन में जवाब आपका खुश वाला है क्या? नहीं ना? तो चलिए आपका जो भी जवाब है वो बिल्कुल सही होगा और वो जवाब है आपका दुखी या परेशान। अगर आप परेशान और दुखी रहते हैं तो भोजन नहीं पचता है। इसलिए आपने देखा होगा ना, जो जिंदगी भर ऐसे सोचते रहते हैं ना, क्या मैं CTET पास होऊंगा, नहीं पास होऊंगा, ये वीडियो देख लो, ये कर लो, वो कर लो, बस छोड़ो नहीं करूंगा। इन दुखी हैं, परेशान हैं, नर्वस हैं, समझ में नहीं आ रहा क्या करें, तो क्या करें के चक्कर में पड़े रहिएगा, परेशान नहीं है, भोजन भी नहीं बचेगा, तबीयत भी खराब हो जाएगा, पता चलेगा CTET का एग्जाम देने ही नहीं पहुंच पाए तो पास कहाँ से होइएगा। इसलिए खुशी रहिए, मस्त रहिए, अरे जो होगा देखा जाएगा, जबरदस्त है।
यानी खुश है, मस्त है, जबरदस्त है, आ, कोई टेंशन नहीं। अरे होगा, क्रैक नहीं होगा तो क्या होगा, पूरा ईवीएस पढ़ गए, पूरा खंगाल डाले हैं हम। बाकी साइकोलॉजी वगैरह का शॉर्ट ट्रिक का वीडियो तो दो दो हमने बनाया है, वो देख लीजिए, सकारात्मक नकारात्मक, प्रीवियस ईयर सॉल्व भी कर रहे हैं आप ऑफिशियल आंसर की के साथ। तो पूछना क्या है, इतना काफी है। नब्बे नंबर तो चाहिए, माइनस मार्किंग नहीं है, नब्बे नंबर तो यूं ही आ जाएगा, सौ तक पहुंचा दीजिएगा अगर अच्छे तरीके से पढ़ लिए तो। चलिए यहाँ पे देखा जाए तो जब हम दुखी या परेशान होते हैं तो क्या होता है, ठीक से भोजन नहीं पचता है। तो दुखी और परेशान होने की जरूरत नहीं है, सब कुछ हो जाएगा अच्छे तरीके से, जो लिखा है वही होगा, चेंज क्या करना है, लेकिन मेहनत तो करना पड़ेगा। अब मुंह खोले हुए है कि शायद कोई भोजन मुंह में डाल दे तो कोई डालेगा थोड़ी, मेहनत तो करना पड़ेगा आपको। को करेक्ट आंसर हो गया दस का दो। दुखी या परेशान होते तो भोजन क्या होता है, ठीक से नहीं पचता है। इसलिए आज के बाद दुखी होना परेशान होना छोड़ दीजिए, कितना हो बड़ा टेंशन आ जाए, अरे भूल जाइए, जिंदगी में वो लिखा हुआ था आ गया, अब यहां हटाते हैं आगे बढ़ते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह। पूरे दिन में थोड़े से चावल या एक आध रोटी भी मिली तो समझो आज बहुत मिल गया। इस तरह का खाना खाने वाले बच्चे हाथ पैर पतले और पेट डैश डैश अक्सर बीमार रहेंगे। पहला ऑप्शन है धसा, दूसरा फुला, तीसरा बराबर, चौथा इनमें से कोई नहीं। ये कमेंट सेक्शन में लिख रहा है कौन सा जवाब होगा। देखिए अगर जब भी इस तरह के पूछे पूछा जाए प्रश्न कि पूरे दिन में थोड़े से चावल या एक आध रोटी मिल जाए तो समझो बहुत मिल गया। अब देखिए बहुत सारे गरीब बच्चे होते हैं, हम लोग क्या करते हैं ना, खाना आधा खाते हैं आधा क्या करते हैं फेंक देते हैं। आपसे कम हम भी नहीं है, मेरा भी क्या कीजिएगा, दिक्कत दिक्कत, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। बहुत सारे ऐसे आ, मतलब ये हैं कि उनको मतलब आ, दो रोटी नहीं मिलता खाने के लिए, दो रोटी जो होता है ना वो नहीं मिलता है, आधा टुकड़ा मिला उसी से पेट भरना होता है। बहुत सारे गरीब है, आपने फुटपाथ वगैरह पे देखा होगा, क्या कीजिएगा। चलिए तो वो रोटी मिलता है तो समझो बहुत मिल गया। इस तरह का खाना खाने वाले बच्चे के हाथ पैर जो होते हैं ना वो पतले पतले होते हैं, लेकिन पेट जो होता है ना वो क्या होता है, कमेंट सेक्शन में जवाब आपका क्या है, पढ़े पढ़ा तो आपने होगा ही, तो वो आपका फुला हुआ रहता है। क्या रहता है बाबू, फुला हुआ रहता है। कमेंट सेक्शन में अगर आपका जवाब दो है बिल्कुल सही है। और ये जो होते हैं ना, अब मान लीजिए पूरे शरीर को जितना चाहिए आ, मतलब कैलोरी वगैरह जितना भी चाहिए वो मिलेगा नहीं तो पेट तो एक फुला हुआ रहेगा। दूसरा अक्सर बीमार रहिएगा, इसलिए भरपूर खाना खाइए, पूरा चबा के खाइए, आराम से खाइए। जाना है तो जाना है, जाएंगे लेट से, थोड़ा आधा घंटा लेट ही से जाएंगे तो अरे उसी काम के लिए पैदा थोड़े हुए हैं, बहुत सारा काम है मेरे पास जिंदगी में, बहुत सारी चीज करके अभी जाना है, एक ही काम के लिए हम बेचैन हैं, चले जाएं वहां पे, जाएंगे, जो करना है कर लीजिएगा। इस तरीके से जिंदा रहिए, अच्छे तरीके से रहिएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन देखते हैं कौन सा है, ये थोड़ा सा चलिए, दाल चावल रोटी सब्जी से दूर बाजार के चिप्स बर्गर कोल्ड ड्रिंक इस तरह का खाना खाने वाले बच्चे होते हैं। बच हो गया है, चे होगा, बच्चे होते हैं। अब देखिए ये जो सवाल है ना बहुत अच्छा है। आजकल क्या होता है ना कि आप लोग क्या करते हैं, दाल चावल रोज रोज एक ही चीज खाएं का, जो छोटा बच्चा आपके घर पे होता है, जो छोटा बच्चा होता है, कभी कभी टोन ऐसा जा रहा। चलिए जो छोटे बच्चे होते हैं ना, होता क्या है कि आ, अब टोन की चर्चा आ गई कि टोन इसलिए आ रहा है क्योंकि मतलब अगर दूस, दूसरे लैंग्वेज में जब पढ़ाने का मन करता है तो वो टोन इस्तेमाल करना पड़ता है ताकि जो गांव के बच्चे वो भी समझे। चलिए छोड़िए, जो बच्चे होते हैं ना, वो छोटे बच्चे आपके घर पे होंगे, वो कहेगा डेली डेली यही खाएं क्या हम, दाल और चावल एक ही चीज खाएं हम क्या, रोटी सब्जी वही खाएं क्या, अरे कुछ बढ़िया खाएंगे हम, कुछ स्पेशल खाएंगे। स्पेशल में क्या खाएंगे, जाएगा बाजार में चिप्स खाएगा, बर्गर खाएगा, बर्गर तो निश्चित खाएगा, और नहीं तो एक चाउमीन वाला जो चला है वो खा खाएगा, कोल्ड ड्रिंक मिल जाएगा नाले पे डाला, आप लोग भी तो करते ही हैं कोल्ड ड्रिंक वगैरह। <laughs> कोई इस तरह के जो खाना बच्चा खाता है तो वो कैसे होते हैं इसके बारे में पूछा गया है। कोई इसका जवाब तो आपको देना ही होगा और सही देना होगा। पहला, बदन मोटा और थुलथुला, दूसरा, पैरों में दर्द होगा, तीसरा, फुर्ती से कोई भी काम नहीं कर सकने वाले होते हैं, और चौथा, उपरोक्त सभी। तो ये जवाब देना है, कौन सा होगा। तो देखिए अगर वो खाता है, मतलब जो भी बच्चा हो चिप्स बर्गर वगैरह खाएगा तो पहला चीज की बदन तो मोटा होगा ही, फैट चीज है, बदन मोटा हो जाएगा, पूरा थुलथुलू हो जाएगा। आप समझिए कि बच्चा थुलथुल है यानी खा रहा है बाहर का, आप भी होंगे तो समझ जाइए कि कर ही रहे होंगे। इसका पैर में हमेशा, अब पैर में हमेशा दर्द होगा, तो जाहिर सी बात है कि आप क्या करते होंगे, कोल्ड ड्रिंक वगैरह खूब पिए हैं तभी तो पैर में दर्द रहता है। अगला है, अब कहिएगा जब मोटा ताजा बच्चा है उसे कहिए ना फुर्ती से कोई काम कर दे। अब देखिए जो नॉर्मल कैलोरी वाला भोजन करते हैं, दौड़ाइए उसको कहीं दौड़ जाएगा। अब थुलथुल वगैरह शरीर हो गया, अब उसको दौड़ाइए तो फुर्ती से कोई काम होगा नहीं होगा। तो जाहिर सी बात है तीनों ये जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है, यानी ऑप्शन नंबर चार इसका बिल्कुल सही जवाब है। आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन, डैश डैश जिले में सबसे अधिक चावल पैदा किया जाता है। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। पहला है उड़ीसा, दूसरा उड़ीसा के काला हांडी में, तीसरा है मध्य प्रदेश, चौथा है उड़ीसा के चिराऊ में। तो ये जवाब आपको देना है कि कौन सा जवाब इसका होगा। तो अगर आपका जवाब कौन सा है कमेंट सेक्शन में बताइए, फिर हम जवाब बताते हैं आपको। कमेंट सेक्शन में अगर आपका जवाब दो है वो बिल्कुल सही है।
जिले में सबसे अधिक चावल पैदा किया जाता है वो है उड़ीसा के कालाहांडी में। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, ये याद कर लीजिएगा, नहीं तो नोट कर लीजिएगा, ठीक है। कालाहांडी, उड़ीसा कालाहांडी, काला चावल का नाम आपने सुना है, बड़ा काला चावल चल रहा है, वही कालाहांडी मार दीजिएगा, ठीक। कहाँ का? उड़ीसा का, उड़ीसा का कालाहांडी, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, आंख बंद करके स्वाद पहचानो। आंख बंद करके स्वाद पहचानो में बच्चों को खाने की चीजें की एक ही तरीके से जैसे पीसकर खिलाने से चीजें आसानी से पहचानी नहीं जाएगी। बच्चों को अलग-अलग खाने के चीजों का स्वाद बताने और नए शब्द ढूंढने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। अलग-अलग स्वादों के मेल जैसे खट्टा मीठा, तीखा चटपटा पर चर्चा करने से बच्चे खाने में इतनी डैश डैश को समझ पाएंगे। संबंध, विविधता, अंतर, उपरोक्त सभी। तो इसका जवाब आपको देना है, तो इसका जवाब अगर आपका है कौन सा, दो, वो बिल्कुल सही है, विविधता। यानी विभिन्न तरह का खाएंगे तो विभिन्न तरह का समझ पाएंगे, तभी तो बताएंगे खट्टा मीठा है ये, ये तीखा चटपटा है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, जब जुकाम होता है तो खाना पहला बेस्वाद लगता है, अच्छा स्वाद लगता है, तीसरा स्वाद पर कोई फर्क नहीं पड़ता, चौथा कड़वा लगता है। पंद्रह का जवाब बताइए कौन सा हो सकता है जल्दी से। जुकाम हो जाएगा तो जाहिर सी बात है कहेंगे खाने का मन नहीं कर रहा, बहुत सर्दी हो गया है, तो इसका मतलब खाने का मन नहीं कर रहा, इसका मतलब आपको स्वाद जो होगा वो बेस्वाद हो जाता है, इसलिए तो पंद्रह का आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक, स्वाद, बेस्वाद लगता है, बेस्वाद। जब जुकाम हो जाता है खाना बेस्वाद लगता है, यानी ऑप्शन नंबर एक। क्वेश्चन नंबर सोलह, ईवीएस कक्षा पांच पाठ तीन में कहानी पेट में झांका जाना भेद से संबंधित कौन सा कथन सही है? यहां पे देखा जाए तो पहला है राजेश उत्साही चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी, अनीता रामपाल चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी, पाल चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी, इनमें से कोई नहीं। इस तरह के प्रश्न पूछे नहीं गए हैं लेकिन डाल दिया गया ताकि आपको याद रहे। तो इसका करेक्ट आंसर हम ही बता देते हैं, अगर आपको याद होगा तो बहुत अच्छी बात है। यहाँ पे अनीता रामपाल चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी होगा, एक बार चेकआउट भी कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ये टू। इसके बाद अगले यहाँ पे क्वेश्चन भी चलते हैं, इसी तरह का क्वेश्चन है ये। ईवीएस कक्षा पांच पाठ तीन में कहानी खिड़की वाले पेट की संबंधित कौन सा कथन सही है? राजेश उत्साही चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी, अनीता रामपाल चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी, पाल चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी, इनमें से कोई नहीं। इसका करेक्ट आंसर देखा जाए तो ऑप्शन नंबर आपका एक होगा, राजेश उत्साही चकमक अगस्त उन्नीस सौ पचासी।
अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका ईवीएस कक्षा पांच पाठ के तीन सच्ची कहानी पेट में झांका जाना भेद में बच्चे वैज्ञानिकों के काम करने के व्यवस्थित तरीके और विज्ञान के इतिहास की एक रोचक दास्तान जान पाएंगे। बच्चों से निम्नलिखित में से कौन सी अपेक्षा नहीं है? पहला, पूरी तरह से पाचन क्रिया को समझ पाए। दूसरा, पेट क्या होता है। तीसरा, आंतें क्या काम करती है। उपरोक्त सभी, यानी चौथा। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा इसमें से करेक्ट आंसर है, यानी क्या अपेक्षा नहीं किया जा सकता, यानी नकारात्मक कौन सा है। तो यहां पे देखा जाए तो यहां पे ऑप्शन नंबर चार, यानी ये चारों नहीं जान पाएंगे, यानी पूरी तरह से पाचन क्रिया को नहीं समझ पाएंगे। जाहिर सी बात है छोटे बच्चे हैं, कैसे क्लास थ्री के बच्चे पाचन क्रिया समझ जाएंगे? आपको तो मतलब आप तेज तरार हैं तो आपको समझ में आता है। बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जो बड़े हो जाते हैं उनको समझ में नहीं आता। पेट क्या होता है ये भी, और आते क्या काम करती है ये भी, ये चारों वो समझ नहीं पाएंगे। ऐसा अपेक्षा मतलब बच्चों को निम्नलिखित में से क्या अपेक्षा नहीं है, तो ये अपेक्षा चारों नहीं है। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका ग्लूकोज शुगर के रूप में हमारे शरीर को कैसे ताकत देता है? यह बात बच्चों के किस के लिए किस तरह का प्रश्न है? पहला मूर्त, दूसरा अमूर्त, तीसरा इंद्रियगामक, चौथा पूर्व संक्रियात्मक। ये आपको बताना है कि जो हमारे शरीर को कैसा ताकत देता है, यह किस तरह का प्रश्न है, ये पूछा गया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो सकता है? इसका करेक्ट आंसर है आपका अमूर्त। जब भी इस तरह का प्रश्न पूछा गया कि किस तरीके से कैसे ताकत देता है, इस पे सोच के उत्तर देना होगा कि एक, एक मतलब ये एक शाब्दिक प्रश्न है और उसके बारे में सोच के जवाब देना होगा, यानी अमूर्त रूप से सोच के। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस का दो। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इस कक्षा फाइव के छात्र क्या ग्लूकोज शुगर के रूप में हमारे शरीर को कैसे ताकत देता है, ये वे ये संबंध समझ पाएंगे? हाँ, दूसरा नहीं, तीसरा बिल्कुल नहीं, मैं तीसरा बिल्कुल, चौथा इनमें से कोई नहीं। ये आपको बताना है। मतलब वो समझ पाएंगे कि कैसे ये ताकत देता है। प्रश्न तो मान लीजिए ऊपर में पूछ दिया किस तरह के प्रश्न थे, अब ये पूछ रहा है कि ये कैसे ताकत देता है, ये समझ पाएंगे। तो इसका करेक्ट आंसर जवाब क्या है आपका कमेंट सेक्शन में? एक है हाँ, आ, नहीं, आपका बिल्कुल गलत जवाब है। इसका करेक्ट आंसर होगा नहीं, वो ये नहीं समझ पाएंगे। क्लास थ्री के बच्चे कैसे बताएंगे? तो ये हो गया नहीं, यानी बीस का आंसर हो गया आपका दो। इक्कीस नंबर कितना क्वेश्चन है जी? इक्कीस नंबर क्वेश्चन, ईवीएस क्लास फाइव के बच्चों को अपने शरीर में खाने के रास्ते का चित्र बनाकर दिखाने का उद्देश्य उन्हें डैश डैश। कोशिश करें कि बच्चे अपने खुद के विचार बताएं एवं उस, उनका चित्र बनाएं। बच्चों की कल्पना शक्ति को प्रोत्साहित करें जिन्हें उन्हें ज्ञान सृजित का मौका मिले। यह भी पूछा जा सकता है प्रश्न में कि इससे क्या होगा, यानी इस तरह का चित्र बनाते हैं तो इससे क्या होगा, कल्पना शक्ति का प्रोत्साहन मिलेगा, साथ में उन्हें ज्ञान सृजन का मौका भी मिलेगा। दो चीजें इंपॉर्टेंट है, दोनों याद रखिएगा, दोनों ये है।
कल्पना शक्ति का। दूसरा ये, ये भी पूछा जाए, उन्हें एक दूसरे के चित्र देखकर उस पर चर्चा करने के लिए भी प्रोत्साहित करें, और ये भी करना आपको चाहिए। तो पहला है पाचन तंत्र बताना है, दूसरा पाचन तंत्र बताना नहीं है, नहीं बताना है, तीसरा है पाचन तंत्र का कार्य बताना नहीं है, इन, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो यहां देखा जाए तो 21 का जो आंसर है वो है आ, एक पाचन तंत्र बताना है। जो भी पाचन तंत्र होते हैं चित्र बनाने के पाचन तंत्र उन्हें बताना है, इसलिए बनवाया जा रहा है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका करेक्ट आंसर ही इसमें लिखा गया है। ईवीएस क्लास फाइव, ईवीएस जो होता है उसका क्लास फाइव के बच्चे जीभ के कौन कौन हिस्से पर कौन सा स्वाद पता चलता है, क्या आप बता पाएंगे? दूसरा, मुमकिन है कि बच्चे बिल्कुल ठीक जगह ना बता पाए, ये ऐसा मुमकिन मुमकिन है कि वो ठीक जगह नहीं बता पाए कि कौन से हिस्से में कौन सा स्वाद पता चलता है। ये साइंस क्लास सिक्स या सेवन एट में है और उसमें बताया गया कि कौन सा स्वाद कैसे मिलता है। तो इसका करेक्ट जवाब देखा जाए तो दो है, ये बिल्कुल सही है। और एक क्वेश्चन आपके लिए, और वो है नेक्स्ट लेसन का। थोड़ा सा जूम कर देता हूं ताकि आपको दिखे, दिख गया? इसका जवाब आप कमेंट सेक्शन में लेके आए। और अगर आप लाइक करते हैं, वीडियो पसंद करते हैं, अन्य दोस्तों के पास शेयर करते हैं, तो निश्चित ही आगे समय मिलते हैं ये भाग जो चल रहा है इसे कंटिन्यू करेंगे। देखा जाए तो अगला लेसन है चार खाएं आम बारह महीने। इसमें पहला प्रश्न है, कैसे पता चलता है कि आलू खराब हो गया है? बदबू से, खुशबू से, एक और दो, इनमें से कोई नहीं। बहुत आसान सवाल है, इसे तो यूं ही ठीक कर दीजिएगा, लेकिन इसके आगे जो भी होगा ये इंपॉर्टेंट होगा। तो ये वीडियो कैसा लगा ये जरूर बताइएगा, आगे कंटिन्यू किया जाए या यहीं रोक दिया जाए ये भी बताइएगा। और दोस्तों के बीच अगर पसंद आता है, आगे चाहिए वीडियो को दोस्तों के बीच शेयर कीजिए, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेंगे तो मुझे भी बनाने में मज़ा आएगा, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट आएगा तो। और आप बता पा रहे होंगे जो आप तो निश्चित ही आपने एनसीईआरटी बुक पढ़ा है और आगे सेशन के लिए तैयार है। बाबू फिर से मैं कह रहा हूं कि आप एनसीईआरटी बुक पढ़ के जाइएगा, जो भी चीज़ें हैं वो कीजिए, एनसीईआरटी बुक पढ़ के जाइए। वन टू फाइव के लिए आप एनसीईआरटी बुक आसपास नाम से थ्री टू फाइव और आपका गणित के लिए वन से लेकर पाँच तक का गणित का बुक पढ़ लीजिए, बना लीजिए। और जो चीज़ें बनाया गया है वीडियो ना वो काफ़ी है, जितना वीडियो बनाया जाएगा उतना डिफिकल्ट होता जाएगा आपके लिए। और रही बात साइकोलॉजी का, तो साइकोलॉजी का दो बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है, सकारात्मक वाला और नकारात्मक वाला। जिस दिन पॉजिटिव नेगेटिव वाला वो पढ़ लिए तो समझिए कि बहुत आगे जाइएगा। और प्रीवियस ईयर जरूर बनाइएगा। प्रीवियस ईयर क्यों कहता हूं मैं, तो कारण के साथ बनाइए, ऐसा नहीं कि प्रीवियस ईयर बना रहे हैं और याद कर रहे हैं। याद करने वाला कभी तरीका मत अपनाइएगा, याद मत कीजिए, उससे बनाइए। और जो साइंस एंड मैथ का है तो मैथ पूरा पढ़िए सिक्स टू एट तक, साइंस भी पढ़िए सिक्स टू एट का। साइंस तो है वीडियो बना हुआ है, सिक्स टू एट का वीडियो बना हुआ है, उसे देख लीजिए। और जो सामाजिक विज्ञान है, सामाजिक विज्ञान को तो ज़्यादा परिश्रम करना होगा क्योंकि उनका टोटल दस बुक है, इतिहास नागरिक भूगोल का टोटल दस बुक है छः से आठ तक, वो सारे आपको पढ़ने पड़ेंगे।
अगर किसी ने एक बार पढ़ लिया, दोबारा उसे पढ़ लिया, फिर भी कहते हैं याद नहीं है, बाबू याद करने की जरूरत नहीं है, बस पढ़ लीजिए, जाके एग्जाम में बैठिए, खुद ब खुद वो याद आ जाएगा जब ऑप्शन हम देखेंगे। ज्यादा से ज्यादा एक दो क्वेश्चन गलत होगा, बाकी सब सही होगा। आपको लग रहा होगा कि याद नहीं है, ये नहीं है, अरे ऑप्शन दिखेगा, टिक कर दीजिएगा। क्योंकि एक स्टोरी, अगर आप बुक पढ़ते हैं ना, एक स्टोरी आपके मन में आ जाता है, एक स्टोरी आपके दिमाग में घूम जाता है कि इस पेज नंबर पे ना क्लास सिक्स के दायां भाग या बायां भाग में हम ये प्रश्न पढ़े हुए थे और यही चीज लिखा हुआ था, वह अक्षर समझ में आएगा, ये अक्षर वह क ऐसे बना के लिखा गया था, ये क थोड़ा बड़ा है, वो क थोड़ा छोटा लिखा हुआ था, इस तरीके से भी आता है दिमाग में। तो पढ़िएगा तब तो पढ़िए, निश्चित ही सफलता मिलेगी। और साइकोलॉजी वगैरह में पेपर वन के लिए कुछ रखा नहीं, कोई थ्योरी की जरूरत नहीं है। एक दो ईयर का जो हम प्रीवियस ईयर कराए हैं उसे देख लीजिए और प्रीवियस ईयर बना दीजिए, सभी का कारण जान जाइए। आप यूं ही नब्बे, बानवे, पंचानवे, अंठानवे, निन्यानवे लेके आइएगा। लेकिन अगर आप नहीं पढ़ के जाते हैं प्रिंटेड बुक आसपास वगैरह का प्रिंटेड बुक, तो वही होगा जो होता हुआ है। तो आज इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक देखते रहे, बने रहे Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।